हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Infonic चैनल। आज हम लोग बात करने वाले कि पूरी दुनिया में जो फूड क्राइसिस बनी है और इन, इसमें इंडिया का क्या रोल है और WTO का क्या रोल है इसको डिफेंड करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले हम बता दें कि हमारे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रीच पहुंच सके। अब ये ग्लोबल फूड सप्लाई चेन बहुत ज़्यादा इंटरप्ट हुआ है और ये हुआ क्यों है, पहले हम बता दें कि ये जो क्राइसिस है ये क्राइसिस स्टार्ट कब से हुआ है। जब 24 फरवरी 2022 और उसके बाद से ये चीज़ स्टार्ट हुआ है। ये स्टार्ट क्यों हुआ है? क्योंकि आपको पता होगा 24 फरवरी और उसके बाद से स्टार्ट हुआ है रशिया और यूक्रेन के बीच में एक तनावपूर्ण स्थिति बना है, जो एक वॉर टाइप का स्थिति बन गया है। इसके बदले में, अ, रशिया के ऊपर बहुत ज़्यादा यूरोपियन यूनियन और अमेरिका बहुत ज़्यादा प्रतिबंध लगा है, जो सप्लाई चेन को बहुत ज़्यादा इंटरप्ट करते हैं। आपको इसके बारे में बता रहा हूँ, उससे पहले आपको दिखाते हैं इस कुछ आर्टिकल का स्क्रीनशॉट जो दुनिया भर में पब्लिश हुआ है। पहला आर्टिकल है ग्लोबल फूड क्राइसिस, ये न्यूयॉर्क टाइम्स का आर्टिकल है और सेकंड वाला टाइम मैगजीन का आर्टिकल है। और यूएन के रिपोर्ट में बहुत बार 2022 का फूड क्राइसिस के बारे में बहुत ज़्यादा जिक्र किया गया है, क्योंकि फूड ऐसा चीज़ है, आपको फूड और पानी ये दोनों ऐसा चीज़ है जो आपको चाहिए ही चाहिए। आपके पास चाहे कोई भी कंट्री में, चाहे आप कितना भी रिच अमीर इंसान क्यों ना हो, आपको ये फूड चाहिए ही चाहिए आपको ज़िंदगी गुजारने के लिए। चाहे आपका बैंक अकाउंट में कितना भी पैसा हो जाए, लेकिन आपको एक्चुअल में फूड तो चाहिए ही चाहिए। लेकिन जब सप्लाई चेन इंटरप्ट होता है तब ये फूड का प्राइस से लेके बहुत कुछ, अ, बहुत ज़्यादा स्काई रॉकेटिंग हो जाता है। इस, इसका मतलब है बहुत ज़्यादा इसका प्राइस हाई हो जाता है। और इसमें सबसे ज़्यादा भुगतते हैं गरीब कंट्रीज़ और जो पुअर पीपल, जनरल पीपल है, सबसे ज़्यादा इसमें ये प-, सफ़र करते हैं। देखिए ये जो फूड क्राइसिस बना है ना, सबसे ज़्यादा फूड क्राइसिस बना क्यों है? आपको पता होगा रशिया एक बहुत बड़ा कंट्री है, रशिया एक बहुत बड़ा कंट्री है और यूक्रेन भी अच्छा खासा बड़ा कंट्री है। इसमें रशिया का पॉपुलेशन तो कम है, लेकिन उसमें ज़मीन इतना ज़्यादा है और जो व्हीट, व्हीट मतलब जो गेहूं होता है वो बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा वहाँ पर फर्टिलाइज लैंड पे उन लोग प्रोड्यूस करते हैं। और वैसे ही सेम केस है यूक्रेन के अंदर। लेकिन रशिया और यूक्रेन में पीपल के मतलब जनसंख्या कम होने के कारण यहाँ पर जितना व्हीट बनता है ज़्यादातर वो एक्सपोर्ट हो जाता है। अब दिख रहा होगा आपको जो रशिया होता है, रशिया पूरे दुनिया में पहले नंबर पे है एक्सपोर्टर के मार्केट में और यूक्रेन है फिफ्थ नंबर पे एक्सपोर्टर के मामले में। तो दोनों मिला के दुनिया को 30% और उससे भी ज़्यादा व्हीट एक्सपोर्ट कर देते हैं।
अब सोचिए सौ परसेंट के अंदर तीस परसेंट का सप्लाई चेन इंटरप्ट हो जाए तो कितने कंट्रीज सफ़र करेंगे और कितने ज़्यादा डिमांड बढ़ जाएगा और सप्लाई कम हो जाएगा तो कितना ज़्यादा प्राइस बढ़ जाएगा। ये तो हो गया व्हीट की बात, लेकिन असल में बहुत सारे चीज़ इन दोनों कंट्रीज़ ने प्रोवाइड ये करते हैं, बनाते हैं। जैसे हो जाए सोयाबीन ऑयल हो गया, सनफ्लावर ऑयल हो गया, और डिफरेंट टाइप का जो ऑयल होता है ना, जो खाने वाला वेज वेज ऑयल होता है, तो वो सब चीज़ का प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और सबसे बड़ी बात है, रशिया एक बहुत बड़ा जो पेस्टिसाइड होता है, पेस्टिसाइड जो एक्सपोर्ट करते हैं, इसका भी बहुत बड़ा हब है रशिया और यूक्रेन। तो अब जब ये सप्लाई चेन ही इंटरप्ट हो गया तो पेस्टिसाइड का भी प्राइस बहुत ज़्यादा हाई हो गया है। तो हम लोग जो जनरल जो आदमी जो खेती करते हैं तो वहाँ पर भी असर पड़ता है, तो प्राइस अपने आप धीरे धीरे महंगा होते जाता है। रशिया और यूक्रेन के वॉर के बीच स्टार्ट होने के बाद बहुत सारा सैंक्शंस लगा है, इसमें शिपिंग इंडस्ट्री भी बहुत ज़्यादा इफेक्टेड हुआ है। आपको पता होगा कि जब रशिया से ऑयल इंपोर्ट बैन कर दिया गया है तब और तब ये ऑयल का प्राइस बहुत ज़्यादा हाई हो गया है। अब जहाज़ चलने के लिए तो चाहिए ऑयल, और ऑयल का प्राइस ही हाई हो गया तो शिपिंग इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा इसमें इफेक्ट हुआ है। और जहाँ पर दुनिया में सप्लाई चेन की बात है तो शिपिंग इंडस्ट्रीज़ बहुत एक महत्वपूर्ण भूमिका पालन करते हैं। जहाँ पर शिपिंग इंडस्ट्री का जाओ जाओ जो शिफ्ट करने के लिए जो पहले सौ रुपये लगता था, आज एक सौ बीस रुपये तो वो शिपिंग सिर्फ शिपिंग कॉस्ट में ही लग जाता है। तो जो ये जो बीस परसेंट का जो उछाल है तो ये सब ग्लोबल फूड सप्लाई चेन में ये सब इंक्लूड भी हो गया है। तो इस वजह से प्राइस भी बहुत ज़्यादा हाई हो गया। तो पहले कारण हो गया पेस्टिसाइड का, उसके बाद गेहूं सप्लाई हो नहीं पा रहा है, उसके बाद तीसरा कारण है जो शिपिंग हो रहा है, जो भी मान लीजिए सेवेंटी परसेंट जो भी शिपिंग हो रहा है उसमें भी शिपिंग कॉस्ट बढ़ गया है। तो ये सब चीज़, ये सब चीज़ बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर रहा है फूड इंडस्ट्री को। और इसके बदले सबसे ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है और जो गरीब कंट्रीज़ है। और गरीब कंट्रीज़ कौन सा है, जैसे मान लीजिए अफ्रीकन कंट्रीज़ हो गया, साउथ अमेरिकन बहुत सारे कंट्रीज़ है जो प्रोवर्टी लेवल और प्रोवर्टी लेवल या प्रोवर्टी लेवल से नीचे रहता है। या इन लोग क्या है, इन लोग बहुत ज़्यादा प्राइस से पे नहीं कर पाते हैं क्योंकि जनरल फूड के लिए, क्योंकि उनके पास पैसे कम रहते हैं। लेकिन ये ग्लोबल सप्लाई चेन इसके बदले में इंटरप्ट होने के कारण जो बहुत ज़्यादा प्राइस हाई हो गया है, उन लोग कंट्रीज को जो खरीद नहीं पा रहे, तो इस वजह से जनरल पीपल सबसे ज़्यादा सफ़र कर रहा है और भूखमरी की स्थिति बन रहे बनने जा रहा है। ये यूएन के रिपोर्ट में साफ साफ लिखा हुआ है। तो इस वजह से ही बताया जा रहा है बहुत ज़्यादा फूड क्राइसिस दुनिया भर में बनने जा रहा है। लेकिन इसमें हम लोग बता दें इंडिया का क्या रोल है, इंडिया में क्या फूड क्राइसिस बनेगा या नहीं।
तो पहली बात है, इंडिया जो भी अपना, देखिए इंडिया एक बहुत ही यूनिक कंट्री है जहाँ पर हम लोग कृषि के ऊपर ही डिपेंडेंट है। हम लोग बहुत चीज़ में, बहुत जगह में, बहुत सारे चीज़ में तरक्की कर ली है, लेकिन हम लोग, हमारे जो, हम लोग जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, हम इसको छोड़े नहीं है। इसका बहुत अच्छा रीज़न भी है क्योंकि हमारे जो लैंड है बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज है। जैसे बहुत सारे कंट्रीज़ है वहाँ पर तो टेक्निकल से बहुत चीज़ें तो बहुत अच्छा बन गया, लेकिन उन लोग एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं कर पाए क्योंकि वहाँ पर लैंड, जो मिनिमम लैंड होता है वो फर्टिलाइज नहीं है जो सारे चीज़ को प्रोड्यूस कर पाए। लेकिन इंडिया का लैंड इस मामले में बहुत अच्छा निकला है निकला है और बहुत सालों से ये इंडस्ट्री चलते आ रहा है, एग्रीकल्चर जो सेक्टर है। और हमारे देश में जो भी प्रोड्यूस होता है हम लोग अपने पीपल को खिलाने के लिए काफ़ी बहुत ज़्यादा काफ़ी होता ही है। और इस बार जो 2022 का जो सेशन था इसमें अच्छा खासा प्रोड्यूस हुआ है, हमारे जो अनाज प्रोड्यूस हुआ है, सिर्फ व्हीट की नहीं बात कर रहा हूँ, सारे चीज़ें प्रोड्यूस बहुत अच्छे तरीके से हुआ है। और हम लोग बहुत ज़्यादा एक्सेस भी ये किए है, जो वेयर हाउस में हम लोग रखते हैं, इंडियन गवर्नमेंट या बहुत सारे सरकारी जो वेयर हाउस है वहाँ पर रखा जाता है जो एक्सेस फूड होता है, ताकि बाद में कोई क्राइसिस के टाइम हम लोग खिला पाए। तो ये बहुत ज़्यादा इस बार 2022 में बन गया है। आपको पता होगा अभी तो जो क्राइसिस चल रहा है इस वजह से थर्टी परसेंट जो भी यहाँ पर व्हीट एक्सपोर्ट होता था वो तो इंटरप्ट हुआ है, लेकिन इसका सप्लाई चेन का भरपाई कौन कर रहा है? इंडिया कर रहा है। इंडिया इंडिया पता है all time high agriculture export किया है। Agriculture fifty billion fifty billion US dollar का सिर्फ एक्सपोर्ट किया है। ये सिर्फ पॉसिबल हो पाया है ये जो फरवरी ट्वेंटी फोर्थ और मार्च थर्टी वन के बीच में एक्सपोर्ट इंडिया का एग्रीकल्चर में बहुत ज़्यादा हुआ है। सिर्फ दो महीने में, दो या तीन महीने में ये एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है क्योंकि वहाँ पर क्राइसिस चल रहा था। ले, लेकिन ये जो 2022 और 2023 के बीच में होगा, यहाँ पर माना जा रहा है ये 50 बिलियन का हो सकता है, 75 इवन 80 बिलियन भी चला जा सकता है, क्योंकि अभी तक भी ये जो क्राइसिस है ये चल रहा है और कब कब तक चलेगा ये भी ठीक से हम लोगों को पता नहीं। तो डायरेक्ट और इनडायरेक्टली इंडियन गवर्नमेंट, सबसे ज़्यादा इंडियन गवर्नमेंट और इंडिया का जो आम किसान है उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। आपको पता होगा इंडिया में भी अनाज का प्राइस बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा बहुत बढ़ा है। इसका कारण क्या है मेनली? इसका कारण मेनली है पेस्टिसाइड का जो प्राइस बढ़ा है उस वजह से, और ट्रांसपोर्टेशन में जो ऑयल का, हम इंडिया में जो ऑयल प्राइस बढ़ा है तो उस वजह से जो ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट है वो बढ़ गया है। तो इस वजह से माना जा रहा है इंडिया में भी प्राइस थोड़ा बहुत बढ़ा है, लेकिन हमारे हमारे इंडिया में फूड का क्राइसिस होने के स्थिति में है ही नहीं, क्योंकि इंडिया अपने आप ही खुद प्रोड्यूस कर लेता है उतना फूड जो इंडिया को चाहिए। और इंडिया अभी भी इस स्थिति में है, इंडिया दुनिया को खिला सकता है।
अब एक आपको स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ कुछ न्यूज़ आर्टिकल का। एक है हिंदुस्तान टाइम्स का, और लेफ्ट में है द हिंदू का आर्टिकल। तो यहाँ पर पीएम मोदी जी ने बहुत अच्छा चीज़ बोली है। ये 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 वर्ड कब यूज़ किया था पता है? ये वर्ड यूज़ किया था जब अमेरिकन प्रेसिडेंट के साथ इन्होंने वर्चुअल सबमिट कर रहा था, तब इन्होंने ये वर्ड यूज़ किया था। ये बहुत ट्रिकी वर्ड है। यहाँ पर तो इंडिया तो खिलाने की बात तो कर रहा है, लेकिन डब्ल्यूटीओ का छूट भी मांग रहा है। यहाँ पर अब अब लोगों को बताते हैं डब्ल्यूटीओ का क्या रोल है। डब्ल्यूटीओ मतलब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, दुनिया भर में जो भी ट्रेड होता है तो ये एक वॉचडॉग की तरह काम करता है। मतलब कि कौन देश क्या कर रहा है, क्या क्या इंपोर्ट एक्सपोर्ट में क्या चीज़ हो रहा है, कौन सी रूल्स एंड रेगुलेशंस जो भी बना के रखे, तो डब्ल्यूटीओ ही यहाँ पर रेगुलाइज करते हैं। ये एक टाइप का यूएन का अंडर बॉडी है जो ये सब करते हैं। इंडिया चाहे तो भी बहुत सारे कंट्री में एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट कर नहीं पाता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे रीजंस है। क्योंकि यहाँ पर आता जाता है डब्ल्यूटीओ का रूल्स एंड रेगुलेशंस। डब्ल्यूटीओ का रूल्स एंड रेगुलेशंस को बाईपास करने के लिए ये पीएम मोदी ये ट्रिक्स बताया है अमेरिकन काउंटर पार्ट से। यहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशंस एक्चुअली यहाँ पर कैसे इंटरप्ट करते हैं इंडियन एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट को, पहले जानते हैं इंडियन जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट है, यहाँ पर एक चीज़ आपको सबको पता होगा, जो इंडियन गवर्नमेंट या बहुत सारे राज्य सरकार है बहुत ज़्यादा सब्सिडी देते हैं, चाहे वो डायरेक्ट हो चाहे वो इनडायरेक्ट हो। चाहे जैसे मान लीजिए बीज खरीदना है तो वहाँ पर सब्सिडी मिलता है, या वाटर में सब्सिडी मिलता है। जैसे वाटर पंप चलाने के लिए जो एग्रीकल्चर जो इलेक्ट्रिसिटी बिल होता है वहाँ पर सब्सिडी मिलता है। उसके बाद जो पेस्टिसाइड खरीदा जाता है उसमें भी बहुत सारे छूट जाता है, आपको पता होगा। तो ये सब चीज़ तो डब्ल्यूटीओ के ख़िलाफ़ है, क्योंकि उन लोगों का मानना है इंडिया तो अब बहुत बड़ी कंट्री है, बहुत बड़ी आबादी है, बहुत फॉरेन रिजर्व है, उसमें बहुत सारे पैसा जो फॉरेन उन उसके पास है तो वो एग्रीकल्चर में इन्वेस्ट कर देते हैं, क्योंकि बहुत सारा सब्सिडी दे दे के वो वहाँ पर जो प्रोड्यूस करते हैं, जो मान लीजिए एक कोई अनाज होता है दस रुपये किलो में उन लोग प्रोड्यूस कर लेते हैं, लेकिन बहुत सारे कंट्रीज़ है जो ये सब्सिडी प्रोवाइड नहीं कर पाता है, दे नहीं पाता है। जैसे मान लीजिए आप आज के डेट में मान के चलिए श्रीलंका, वैसे तो श्रीलंका का हालत बहुत ख़राब है, वैसे ही बहुत सारे छोटे छोटे कंट्रीज़ है, छोटे क्या दुनिया भर में सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट ऐसे कंट्रीज़ है जो अपने किसान को सब्सिडी प्रोवाइड नहीं कर पाता है।
लेकिन आपको बता दें, ये जो सब्सिडी वाला सिस्टम है ये अमेरिका में भी चलते आ रहा है, लेकिन अमेरिका के ऊपर कभी भी डब्ल्यूटीओ का ये नहीं रहता है, क्योंकि उन लोग डायरेक्ट कोई सब्सिडी नहीं देता है, उन लोग कुछ और स्कीम के नाम से वो, अ, किसान को फ़ायदा पहुंचा देते हैं। तो ये डब्ल्यूटीओ का एक टाइप का बाईपास करने के लिए हो जाता है। लेकिन इंडिया में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों तरीके से हम लोग देखते हैं, क्योंकि ब-, बहुत सारा किसान का स्कीम भी इंडियन गवर्नमेंट के अंदर चलते आ रहा है। तो ये सब चीज़ डब्ल्यूटीओ के खिलाफ है। ये खिलाफ क्यों है? इसको जैसे दूसरे कंट्री भी, अ, ये दस रुपये में अनाज तो प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा क्योंकि उनके पास सब्सिडी है नहीं, वो बीस रुपये में प्रोड्यूस करता है। जब, आ, फॉरेन मार्केट में जाते हैं, फॉरेन मार्केट में फॉरेन मार्केट में कोई इंडिया दस रुपये में अनाज, अ, पूरे दुनिया को खिला सकता है, और क-, जो छोटे मोटे कंट्रीज़ है, बहुत सारे एग्रीकल्चर अलग कंट्रीज़ है, तो बीस रुपये में वही प्रोडक्ट देते हैं। तो ऑब्वियसली इंडिया का, इंडिया का ही सब लोग खरीदेगा, तो दूसरे कंट्री का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट है, वो कम्प्लीटली बर्बाद हो जाएगा। तो इस वजह से डब्ल्यूटीओ के एक रूल्स एंड रेगुलेशंस बीच में आ जाता है। तो इसके लिए बहुत सारे डील्स हो नहीं पाता है, क्योंकि बहुत सारे एक्चुअली होता क्या है, फूड टू फूड ट्रांसफ़र होता है गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, लेकिन इसमें डब्ल्यूटीओ का रेगुलेशन मानना भी ज़रूरी होता है। तो इस वजह से नरेंद्र मोदी जी ने बहुत अच्छे से एक ट्रिक्स बताया है। तो नरेंद्र मोदी जी चाहता है क्योंकि डब्ल्यूटीओ थोड़ा बहुत छूट दे दे, थोड़ा बहुत कम छूट दे दे इस मामले में इंडिया को, लेकिन डब्ल्यूटीओ मानने के लिए तैयार नहीं है। ये बहुत दिन से ये डिस्कशन चल रहा है, लेकिन अभी तक इसके ऊपर कोई सॉल्यूशन आया नहीं है। लेकिन ये इसमें क्या है, सबसे ज़्यादा मेन सफ़र कर रहा है जनरल पीपल, जो छोटे मोटे कंट्री में है, जिसके पास ज़्यादा पैसा नहीं है खाने पीने खाने की, तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा ये सब लोग सफ़र कर रहे हैं। तो सबको समझ में आ गया होगा तो ये फूड क्राइसिस कैसे बना और इंडिया का क्या रोल है, डब्ल्यूटीओ का क्या रोल है और यूएस का इसमें क्या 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 इन्वॉल्वमेंट है, और रश-, रशिया और यूक्रेन के जो बीच में जो वार्स का स्थिति बना है तो इसका मेन रीज़न क्या है और इसमें इंडिया को कैसे और इंडिया का एग्रीकल्चर सेक्टर कैसे फ़ायदा पहुंचेगा, तो इसके बारे में पूरा जानकारी दिया गया है। आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारे रीच बहुत अच्छे से बन पाए। जय हिंद, धन्यवाद।